अलवर जिले के नीमराना कजबे में अतिरित पुलिस अदिक्षक के कारेले से सिर्फ दो सो मेटर दूर हुई लूट की घटना ने बदमाशों के बुलंद होसलों को दर्शाया है साथी कानून व्योस्ता पर भी प्रशंचिन लग गया है नीमराना में कल शाम से शास्तर बदमाशों ने एक ज्वैलर और किराना व्यपारी को गूली मार कर खायल कर दिया और करीब 25 लाग के जेवरात सही एक लाग अस्ती अजार की नगदी लूट कर ले गए गटना के बाद पुलिस कर्मी मोके पर पहुँचे तो गुस्ताई भी ने उनसे हाथा पाई की वारदात के विरोध में विपारियों ने सोंब वार सुबे बाजार और परतिष्ठान बंद रखे इसके लावा रास्ता भी रोका इस्तानिय लोगों में इस वारदात को लेकर काफी रोश है वहीं अभी तक पुलिस को कोई सुराग हाथ नहीं लगा है वारदात उधरगीक शेतर के श्री क्रिशन टावर इस्तेत योगेश ज्वैलर सयों किराना व्यवसाई की दुकान पर हुई थी सीसी टीवी की फुटेज में सामने आया कि सफेद रंग की कार में आये चार पांच नकाब पोश बदमाशों ने दोनों दुकानों पर एक साथ धावा बोला ज्वैलर्स केलाश चंद और किराना व्यवपारी दामोदर खंडेलवाल के पैरों में गोल लिवारी और करीब आदे घंडे तक लूट पार्ट करने के बाद फरार हो गए इस दोरान व्यवपारी की पतनी ने लूटेरों से संगर्ष करने की कोशिश की घटना के समद में घायल ग्रीन हिल्स नीमराना निवासी केलाश चंद के बेटे योगेश भारदवाज ने मामला दर्च कराया है घायल व्यपारियों को अस्पजाल में भरती कराया गया प्रारंबिक चानबीन के बाद पुलिस मान रही है कि वारदात में हरिया गैंग की बदमाशो का हाथ है यह गैंग भिवारी छेतर में सक्रिय है कुल मिलाकर नीम रारा में एडिशनल S.P. कारेले के पास हुई इस वारदात के बाद से वेपारी दहशत में है